हेलो दोस्तों, I am Mayank Anand from IIT Guwahati and in this video I will be discussing about inorganic chemistry for JEE 2025। Inorganic chemistry सबसे डिफिकल्ट सब्जेक्ट माना जाता है क्योंकि इसमें मैक्सिमम टाइम हमें रटना पड़ता है चीज़ों को, बट ये भी हमें पता है कि ये सबसे ज़्यादा स्कोरिंग हो सकता है। अगर आपने एक बार इसे कंप्लीट कर लिया एंड बार बार अगर आपने इसका रिवीजन करना शुरू कर दिया then you can definitely assure that in JEE Mains you will get hundred percent marks in inorganic chemistry and JEE Advance में भी अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो में स्ट्रैटेजी स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें यहाँ बुक्स जानना पड़ेगा क्योंकि मटेरियल inorganic chemistry के लिए बहुत सारे नोट्स है, ये है वो, बहुत सारे Cengage की किताब, बहुत सारे बुक्स हैं। तो हमें अपने रिसोर्सेज को बिल्कुल लिमिट रखना है, ठीक है। भले आपके पास अभी दो साल हैं, स्टिल आपको अपने रिसोर्सेज को लिमिटेड रखना है जिसके जिससे आप बार बार रिवाइज कर सकेंगे बाद में। तो देखिए, सबसे पहला बुक जो कि बाइबल NCERT है, जो कि बाइबल है inorganic chemistry की, वो है NCERT, राइट। NCERT सबसे पहले हमें फॉलो करनी है। Then mains के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जो भी Chapterwise मैं आपको इस बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि कौन सा best previous year question bank है। Then हमें JEE Advanced की प्रीवियस ईयर को कवर करना है, राइट। ये तो सिंपली बुक्स की हो गई। इसके बाद बहुत लोग बोलते हैं कि भैया जेडीली पढ़ना चाहिए कि नहीं, बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए, क्लियर कट आंसर है, क्योंकि उसमें बहुत सारा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है जो कि हमारे यूज़ के लिए नहीं है। तो बहुत ज़्यादा सेलेक्टेड रीडिंग करना होगा, पर वो सेलेक्टेड रीडिंग हमें पता नहीं चलेगा कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो इसीलिए मैं बस आपको तीन बुक रिकमेंड कर रहा हूँ, NCERT, मेंस के previous year question and advance के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, वो भी Chapterwise, राइट। इसके बाद आ जाता है कि हमें कैसे पढ़ना चाहिए, what are the methods to study. तो देखिए, inorganic chemistry को ऐसा नहीं है कि आप एक दिन बैठे तो दो तीन चैप्टर आपका खत्म हो जाए, इसलिए आपको इसमें कंसिस्टेंसी मेंटेन रखनी चाहिए, जिससे आपको हर दिन वन आवर आपको पढ़ना है। अगर आप अर्ली मॉर्निंग उठते हैं तो उठते ही एक घंटा आप इनऑर्गेनिक पढ़ लीजिए, या फिर अगर आप सोते लेट में हैं तो बिफोर स्लीप एक घंटे आप इनऑर्गेनिक पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद ये तो हमें पता चल गया कि हमें कौन कौन से बुक्स पढ़ने हैं, कब पढ़ने हैं। अब हमें NCERT कैसे पढ़ना है वो भी मैं बताऊंगा, राइट। तो देखिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन चैप्टर है, क्लास इलेवेंथ के बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मेंस में बहुत बार बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे पूछे गए हैं। तो हमें टारगेट रखना चाहिए डेली बेसिस में, ऐसा नहीं कि हाइड्रोजन शुरू करना है तो आज हमें पूरा चैप्टर कंप्लीट करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाइड्रोजन जैसे कि मैं स्टार्ट कर रहा हूँ आज, तो मैं मैक्सिमम टू या थ्री पेजेस का टारगेट रखूँगा। फर्स्ट रीडिंग में आपको क्या करना है कि पूरा थॉरली एक बार बस रीड कीजिए, कुछ याद करने का कोशिश मत कीजिए। जो भी position of hydrogen in the periodic table है बस रीड कीजिए, आपको इससे एक बैकग्राउंड पता चल जाएगा कि हमें इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है। Isotopes of hydrogen, dihydrogen occurrence, ये टेबल। जैसे कि मुझे एक घंटे पढ़ना है तो मुझे बीस मिनट लगेंगे ये दो पेज को बस रीड करने में, बीस मिनट आपका यहाँ स्पेंड हो गया। अब इसके बाद वापस से आप इन पैराग्राफ को पढ़िए एंड आपको पता चलेगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पर बस इंट्रोडक्शन है तो यहाँ इसमें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसमें देखिए यहाँ बोला गया one proton and one electron, तो इसे मैं अंडरलाइन करके याद कर लूँगा। सिमिलरली पोजीशन है तो हमें सेकंड रीडिंग में हमें धीरे धीरे पता चलेगा कि कौन कौन सा इसमें से फैक्ट्स है मुझे याद रखना है, या फिर कौन कौन से फैक्ट्स इसमें से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसमें देखिए जैसे कि हैलोजन का यहाँ पर दिया हुआ कॉन्फ़िगरेशन क्या है, electronic configuration of alkali metals दिया हुआ है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोजन का आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया है, आयनाइजेशन इंथैल्पी दिया हुआ है, तो ये सब आप पढ़ेंगे आपको खुद ही पता चल जाएगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है। Then आपका यहाँ पर आइसोटोप्स आ गया, प्रोटियम, ट्रिटियम, ड्यूटेरियम, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि मेंस में मेरे समय में भी मेरे शिफ्ट में पूछा गया था कि which of the following is a radioactive isotope, तो ट्रिटियम हमें सब पता है कि ट्रिटियम होता है।
इवन आपको ये सब भी पता होना चाहिए कि जो जो यहाँ पर डेटा आपके पास है इस टेबल में, वैल्यूज़ तो आपको याद नहीं रखने, पर हाँ आपको ऑर्डर जरूर याद रखना है कि मेल्टिंग पॉइंट, जैसे कि अगर हम पढ़ रहे हैं मेल्टिंग पॉइंट, तो हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम में किस एलिमेंट का सबसे ज़्यादा है, राइट। तो हमें वैल्यूज़ याद नहीं रखने, पर मैक्सिमम चीज़ का हमें ऑर्डर याद रखना चाहिए, राइट, कि ऑर्डर हमें पूरा क्लियर होना चाहिए। तो बस ऐसे अगर कीजिएगा कि टू पेजेस का है तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देन हमें वापस से रीड करके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को अंडरलाइन कर लेना, राइट। उसके बाद हमें वापस से आखिरी के दस पंद्रह मिनट में रिवाइज कर लेना, रिकॉल कर लेना। एंड इसमें से एक प्रो टिप ये है कि आप जब भी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो नेक्स्ट डे, देन आपको जो भी आपने लास्ट डे में पढ़ा हो, जो भी आपने लास्ट डे में पढ़ा हो, उन्हें आपको ten to fifteen minutes revise करना, क्योंकि विदाउट रिवीजन आपको बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी फेस हो करना पड़ेगा, राइट। तो रिवाइज़ करना होगा। एंड जैसे कि अब हमने सीख लिया कि कैसे हमें NCERT भी पढ़ना है। जैसे कि मैंने बोला कि हमें जेडीली फॉलो नहीं करना है, तो अगर मुझे जेडीली फॉलो नहीं करना है तो उसका सब्स्टिट्यूट भी तो मुझे खोजना होगा। तो उसका सब्स्टिट्यूट है यूट्यूब चैनल में सर मोहित त्यागी सर का यूट्यूब चैनल। तो अब सेलेक्टेड चैप्टर्स हमें देखना होगा कि कौन कौन से चैप्टर्स को हमें मोहित त्यागी सर के यूट्यूब चैनल से पढ़ना है। तो वो है आपका coordination compounds, metallurgy and salt analysis. यही तीन चैप्टर है जिनके आपको NCERT इनफ नहीं होंगे। तो for this chapters you have to follow Mohit Tyagi sir के यूट्यूब चैनल। अगर आपको नहीं पता कौन सा चैनल है तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। आप ऐसे जाइएगा यूट्यूब में मोहित त्यागी सर्च कीजिएगा, Physical chemistry के सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलेगा। देखिए मेटलर्जी है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स है, क्वालिटेटिव एनालिसिस है। इन सेलेक्टेड चैप्टर्स को ही आपको बस पढ़ना है एंड बाकी रेस्ट ऑफ द चैप्टर्स के लिए you have to stick with NCERT only, right. NCERT is the bible, जो भी आप बोल दीजिए इन्हीं से क्वेश्चन आने हैं मेंस में, एडवांस में भी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट इसी से आते हैं फॉर JEE Advanced. तो राइट, मैं आपको वापस से समराइज़ कर दे रहा हूँ कि हमें बस बुक्स में खाली तीन बुक में फोकस रखना है, NCERT, मेंस के previous year question and advance के previous year question. Best chapter wise जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बुक होगा वो मैं आपको लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, then you can purchase from there. अब कैसे हमें पढ़ना चाहिए, तो हर दिन हमें एक घंटा पढ़ना चाहिए, ठीक है। रिवाइज़ करना होगा जो भी आपने लास्ट डे पढ़ा, ten to ten ten to fifteen minutes आपको रिवाइज़ करना है। NCERT पढ़ने का मैं आपको मेथड सिखा दिया कैसे हमें बस दो पेज को डिवाइड करना है, फर्स्ट रीडिंग लेनी है बस, ठीक है। देन अदर रिसोर्सेज में मैंने आपको बताया कि बस इन तीन चैप्टर्स के लिए आपको मोहित त्यागी सर के यूट्यूब चैनल को फॉलो करना है। अगर आप इस मेथड को फॉलो करेंगे देन आपका मैक्सिमम फोर टू फाइव मंथ्स में, ये तो मैं मैक्सिमम बोल रहा हूँ, फुल inorganic chemistry कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अगर आपको मुझसे पर्सनल गाइडेंस चाहिए then you can definitely check out my Telegram channel and if you want something that has to be improved in my video then you can definitely comment down in the comment section. Till then पढ़ते रहिए, मचाते रहिए।